My dear students, मैं फिर हाजिर हूं और ये बड़ा ही फेमस पैटर्न है, है बहुत इजी, पर बच्चे इसमें बहुत ज़्यादा समय बिता देते हैं। तो चलिए समझते हैं सवाल, और परीक्षा में जब भी आए तो इसे आप, मैं इस पर दो या तीन सवाल अच्छे से समझा रहा हूं और आप ये अच्छे से नियम समझिए, रटा रटा मत पढ़िए। आप यदि पूरा पैटर्न समझ जाते हैं तो आप बनाना आसान हो जाता है, पूरा मेथड समझ जाते हैं। तो चलिए समझते हैं। जैसे मान लीजिए हमारे पास दिया है ए अपान फोर बराबर बी अपान फाइव बराबर सी, सॉरी मान लीजिए ए अपान थ्री बराबर बी अपान फोर बराबर सी अपान फाइव। तो आपसे पूछ रहा है A ratio B ratio C बताइए। जब भी ऐसे सवाल आए, यदि दिया है ए अपान थ्री बराबर बी अपान फोर बराबर सी अपान फाइव, तो आपसे पूछ रहा है A ratio B ratio sorry A C, A ratio B ratio C बताइए। समझिए ऐसे सवाल जब भी आते हैं तो पहला मेथड है भाई ये दिया है तीनों बराबर है, तो ऐसा तो नंबर जरूर है जिस बराबर ये तीनों है, पर फिर उसे आप वन मानिए फिर बनाइए, उतना लंबा समय बिताते हैं तो स्पीड चाहिए, तो उस तरह से नहीं बनाते हैं। जब भी ऐसा मैं समझा रहा हूं मेथड, और बहुत ही इजी मेथड, मिलाइए जब भी ऐसा सवाल आए मिलाइए। यदि यहां मल्टीप्लायर वन हो, मिलाइए यहां पर मल्टीप्लाई वन से हुआ है, यहां भी मल्टीप्लाई वन से हुआ है, यदि यहां ऊपर मल्टीप्लायर वन हो तो समझिए जो मान यहां दिया है वही ratio A ratio B ratio C होता है। यदि यहां मल्टीप्लायर वन हो, मिलाइए, यदि यहां मान नहीं दिया है तो समझिए यहां वन से मल्टीप्लाई हुआ है। जानते हैं वन से ए में मल्टीप्लाई लेते हैं तो ए, वन से बी में मल्टीप्लाई होता है तो बी, वन से सी में मल्टीप्लाई होता है तो सी। तो जब भी मान ऐसा आए और यहां मल्टीप्लायर वन हो, वन साइलेंट हो, तो समझिए नीचे जो वैल्यू दी हुई है वही वैल्यू होती है A ratio B ratio C. अर्थात सीधा आपसे पूछता है A ratio B ratio C बताइए, और यदि यहाँ तीनों स्थान पर मल्टीप्लायर वन है तो हमारे जो यह नीचे मान दिया है तीन और यह दिया है चार और यह दिया है पाँच, यही हमारा हो जाता है A ratio B ratio C. तो जब भी ऐसा सवाल आए आप इसी मेथड से बना जाइए। अब समझता हूं सम, वो पैटर्न वो पैटर्न समझाने जा रहा हूं जिसमें ऊपर मल्टीप्लायर वन नहीं हो और वह आपसे पूछे। तो चलिए ये भी सवाल हम समझते हैं। जैसे मान लीजिए यहां दिया है टू अपान फाइव ए, फिर दिया है एट अपान सेवन बी, फिर दिया है टेन अपान नाइन सी।
और आपसे पूछ रहा है A ratio B ratio C बताइए। जब भी ऐसा सवाल आए और दिया है टू अपान फाइव ए बराबर एट अपान सेवन बी बराबर टेन अपान नाइन सी, और आपसे पूछ रहा है A ratio B ratio C बताइए। मैं ratio में हर वो महत्वपूर्ण पार्ट, हर वो इंपॉर्टेंट पॉइंट बता दे रहा हूं जिससे समस्या ना हो। अब दिया है टू अपान फाइव बराबर एट अपान सेवन बी बराबर टेन अपान नाइन सी, तो A ratio B ratio C आपसे पूछ रहा है। अब मिलाइए ऊपर जो सवाल है और नीचे जो सवाल है डिफरेंट है या नहीं है, मिलाइए, डिफरेंट है। यहां पर मिलाइए मल्टीप्लायर वन है और इस तरह से दिया था यानी वन साइलेंट है। यहां मिलाइए मल्टीप्लायर टू है, एट है और टेन है, तब तो सीधा सीधा आंसर नहीं होने वाला है। जैसे इसमें आप सीधा दे दिए, जो ए से नीचे है वह वैल्यू ऑफ ए हुआ, जो बी से नीचे वैल्यू ऑफ बी हुआ, जो सी से नीचे वैल्यू ऑफ सी हुआ, वही हमारा A ratio B ratio C हो जाता है। पर जब भी ऐसा सवाल आए और आपसे मान दिया और ऊपर मल्टीप्लायर वन न हो तब, तो पहला मेथड है इसे वन बराबर मानिए फिर बदलिए। उतना समय नहीं है भैया, साठ मिनट में सौ प्रश्न बनाना है। तो यहां समझते हैं, इस समय बचाइए। तो मैंने बताया है जब भी ऊपर मल्टीप्लायर वन ना हो तो उसे वन बनाना है। यदि आप वन बना लेते हैं तो वह आसानी से सॉल्व हो जाता है। समझिए ऐसा सवाल मिलाइए हमारा वो जब भी वन बनाना है तो यहां दिया है टू है, एट है और टेन है, टेन है। एलसीएम लेते हैं तो यहां हम एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम ऑफ टू एट टेन। यह एलसीएम आप लेते हैं तो यह एलसीएम आता है चालीस, टू एट टेन दिया है, एलसीएम यह लेते हैं तो आता है चालीस। अब यह जो चालीस आया है उसी से यह तीनों पोर्शन, तीनों ratio डिवाइड ले लेते हैं, तब हमारा ऊपर वन बन जाता है। जैसे मिलाइए, यहां हमारा दिया है टू अपान फाइव, यहां भी चालीस से डिवाइड टू अपान फाइव है, यह है एट अपान सेवन बी, यहां भी चालीस से डिवाइड, भाई डिवाइड हो रहा है बटे में इसलिए नीचे वाले से मल्टीप्लाई होता है। यहाँ है टेन अपान नाइन, यहाँ भी एलसीएम चालीस से डिवाइड। अब दो से डिवाइड लेते हैं बीस बार में, अब आठ से डिवाइड लेते हैं पांच बार में, दस से डिवाइड लेते हैं चार बार में। अब आप मिलाइए ऊपर ए अपान बीस पाँचे सौ होता है, नीचे बी अपान सात पाँचे पैंतीस, यहां ऊपर सी बचा, नीचे चार नवा छत्तीस।
अब मिलाइए ऊपर मल्टीप्लायर वन बना है नहीं बना है, तो जब भी ऊपर मल्टीप्लायर वन आता है तो मैंने बताया है नीचे जो वैल्यू होती है वही ratio हो जाती है। यानी आपसे पूछ रहा है A ratio B ratio C बताइए, तो मिलाइए ए से नीचे सौ है तो सौ, बी से नीचे पैंतीस है तो पैंतीस और सी से नीचे छत्तीस है तो छत्तीस। यही हम उतार देते हैं, यही हमारा हो जाता है A ratio B ratio C. तो समझिए ये बड़ा ही फेमस पैटर्न है। और इसी पर मैं तीसरा सवाल बता रहा हूं, यदि ऑप्शन दिया हो तो आप उसे ऑप्शन से बना लीजिए, पूरा हल लेना भी जरूरी नहीं है। और बोलिए सर मजा आया नहीं आया। हाँ ध्यान दीजिए, यदि इतना बना लेते हैं तो, तो सही, पर इससे भी यदि समय बचाना चाहते हैं और ऑप्शन दिया हो ratio में तो उसे आप ऑप्शन से भी बनाने में सक्षम हैं। चलिए मैं बता रहा हूं ऑप्शन से बनाना आसान है नहीं है। तो बोलिए सर मजा आ रहा है नहीं आ रहा है। चलिए समझते हैं ऑप्शन से, भाई ऑप्शन भी ऐसा सवाल बनता है यदि ऑप्शन दिया हो तब। समझते हैं ऐसा सवाल ratio में जिसे भाई ऑप्शन भी बनाना आसान है, यदि आप भाई ऑप्शन बनाते हैं तो पूरा हल लेना भी जरूरी नहीं। चलिए समझते हैं, इसे मिलाइए सवाल दिया है, यदि थ्री अपान फाइव ए बराबर सेवन अपान नाइन बी बराबर फोर अपान फाइव सी, तो आपसे पूछ रहा है A ratio B ratio C बताइए। चार ऑप्शन दिया है, ध्यान दीजिए। पहला तो मेथड मैंने बताया था, यह पूरा जो है ऊपर मल्टीप्लायर वन बना लीजिए, फिर आंसर आ जाता है, वो तो सदाबहार मेथड है। पर यदि आप पूरा हल लेना नहीं चाहते हैं तो इसे बाई ऑप्शन भी बनाना ना, ना संभव है। सिर्फ दो ratio बराबर बनाइए, मिलाइए ए दो ratio हम बराबर बनाते हैं और ये तिरछा मल्टीप्लाई लीजिए, स्लैंट मल्टीप्लाई लेते हैं, तो मिलाइए नाइन से थ्री में लिए तो ट्वेंटी सेवन ए और इससे इसमें लिए तो थर्टी फाइव बी आता है। बी इधर ट्रांसफर लीजिए और ट्वेंटी सेवन उधर, तो आता है ए अपान बी बराबर पैंतीस अपान सत्ताईस, यानी ratio लेते हैं तो ए ratio बी आया thirty five ratio twenty seven, thirty five ratio twenty seven. अब मिलाते हैं जिसमें thirty five ratio twenty seven आ जाए वही ऑप्शन सही है। मिलाइए यहाँ तो thirty five ratio twenty seven है नहीं, यानी ये ऑप्शन नहीं है। यहाँ मिलाइए thirty five ratio twenty seven है नहीं, यह भी ऑप्शन सही है। यहाँ मिलाइए यदि इसे हम पांच से डिवाइड लेते हैं तो यहाँ ट्वेंटी सेवन आता है और यहाँ जो है थर्टी एट आता है, यानी ये भी ऑप्शन नहीं है, यानी जो बचा वही ऑप्शन सही है, यानी ऑप्शन हमारा सही है बी। तो जब भी ऐसा सवाल आए आप ऐसे भी बनाने में सक्षम, यदि पूरा हल लेना नहीं चाहते हैं तो सिर्फ दो ratio है उसे बराबर बनाइए और बना लीजिए। हाँ, और तीसरा मेथड जब ऑप्शन मैच हो जाए तब, हाँ वो भी समझ लेते हैं। मान लीजिए हम दो ratio जांच रहे हैं, ऑप्शन हमारा दो दो ऑप्शन मैच हो जा रहा है, मिल जा रहा है, समान हो जा रहा है, तब तो फिर आप ये दोनों समान बना लीजिए। मिलाइए सात पाँच पैंतीस, चार नवा छत्तीस, बी और सी समान बना लीजिए। यदि पूछ रहा है, मान लीजिए यदि दो ऑप्शन मैच हो जाए तब, सही प्रश्न पूछा है बच्चे ने, यदि मान लीजिए सर दो ऑप्शन मैच हो जाए तब, यदि पहले से जांचते हैं दो ऑप्शन मैच हो जाए तो दूसरे से जांचिए, मिलाइए सात पाँचे पैंतीस, चार नवा छत्तीस, इधर भेजते हैं, मैं सीधा बता दे रहा हूँ। मिलाइए, सोच जी पैंतीस बी, इधर लेते हैं तो छत्तीस सी, सी इधर पैंतीस उधर, तो बी ratio सी आता है छत्तीस ratio पैंतीस। लास्ट दो मिला लेते हैं, मिलाइए जिसमें लास्ट में दो ठो मिले, बी सी छत्तीस पंद्रह है, छत्तीस पैंतीस चाहिए, छत्तीस पंद्रह नहीं, ए ऑप्शन में नहीं है, ए भी ऑप्शन में नहीं है। मिलाइए, पाँच से डिवाइड लीजिए, नहीं होता है, अड़तीस और पैंतीस आता है। और यहाँ लेते हैं लास्ट दो ठो, तो यह भी छत्तीस पैंतीस नहीं संभव है, यह लेते हैं तो यह संभव है। मिलाइए, तीन से लेते हैं तो छत्तीस, तीन से डिवाइड लेते हैं तो पैंतीस, यानी ए ऑप्शन सही है। तो जब भी ऐसा सवाल आए, यदि दो ऑप्शन मैच हो जाएं तो आप अंतिम दो ratio भी है उससे भी जांच लीजिए। और यदि बाई ऑप्शन नहीं बनाना चाहते हैं तो मैंने बताया है ऊपर मल्टीप्लायर वन बनाइए तो नीचे जो वैल्यू होती है वही अभीष्ट ratio, डिजायर्ड ratio प्राप्त हो जाती है। तो जब भी ऐसे सवाल आए आप इसी नियम से बना जाइए। मैं समझता हूं अब समस्या नहीं होनी चाहिए। तो चलिए दूसरे दिन मिलते हैं फिर नए पैटर्न पर और फिर बताते हैं।